हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आपकी पढ़ाई बढ़िया चल रही होगी। हम विजन PT 365 solve कर रहे हैं, उसको पूरा एनालिसिस कर रहे हैं उसका। हमने स्टार्ट किया था अपना संस्कृति का जो कि CULTURE है उसको स्टार्ट किया था। उसमें मूर्ति कला और स्थापत्य कला को हमने पहला टॉपिक पढ़ लिया था, जो कि था हमारा गुप्तकालीन प्राचीन मंदिर। अब हमारा दूसरा जो टॉपिक है जो कि चर्चा में है, कोणार्क सूर्य मंदिर, सन टेम्पल कोणार्क। ठीक है, तो ये क्यों चर्चा में है, सबसे पहले हम ये बात देखेंगे कि ये सुर्खियों में क्यों है। तो ये सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने, तो हमने पिछली क्लास में बताया था भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं ASI। ठीक है, इसका कब निर्माण हुआ था? इसका निर्माण हुआ था 1861। किसके द्वारा हुआ था? ये हुआ था अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। कौन से मंत्रालय के अधीन आता है? संस्कृति मंत्रालय के अधीन आता है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो ASI ने अभी हाल फिलहाल में कोणार्क सूर्य मंदिर के जो सीलबंद सभागृह है, क्या है, जो सभागृह है, उससे रेत को सुरक्षित रूप से हटाए जाने के लिए एक रोड मैप की चर्चा की है। इस सभागृह को जो कि जोगमंडल के नाम से, जोगमोहन के नाम से भी प्रसिद्ध होता है, जिसको हम जोगमोहन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, वहां से क्या निकालना है? रेत निकालना है। और ये रेत कैसे आया? ये रेत जो ब्रिटिश लोग थे, अंग्रेज लोग थे, उसने जगमोहन को गिरने से बचाने के लिए इसमें रेत भर दिया था। अब इस रेत को निकालने के लिए बात की गई है। क्यों निकाला जा रहा है? क्योंकि जो ये जगमोहन है, ये अब इसके अंदर रेत भर दिया था, ये रेत अब नीचे धंसने लगा है, जिसकी वजह से ये गिरने की संभावनाएं ज़्यादा हो गई हैं। ठीक है, तो वर्ष 2019 में एक स्टडी की गई जिसके तहत पाया गया कि जो रेत है वो नीचे बैठ रही है और इसके परिणाम स्वरूप जो रेत की परत और जो संरचना के बीच में 17 फीट का अंतर आ गया है। अब जो डर ब्रिटिश लोगों को था कि ये गिर ना जाए, वही डर अब ASI को है कि ये गिर ना जाए, इस वजह से इसका फिर से जीर्णोद्धार की बात की गई है। चलिए आगे देखते हैं। कोणार्क के जो सूर्य मंदिर के बारे में अगर हम कुछ जानें तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, उसको हमें जानना बहुत ज़रूरी है। कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ये भगवान सूर्य को समर्पित होता है और आपको पता होना चाहिए कि जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है वो कहाँ पे है? वो पड़ता है आपका ये उड़ीसा में। ठीक है, उड़ीसा में पड़ता है। और उड़ीसा में आपको पता होना चाहिए कि इसकी किसके पास है, ये बंगाल की खाड़ी के पास। ऐसा कहा जाता है कि जब इसको बनाया जा रहा था तो समुद्र के किनारे पे बनाया गया था, लेकिन बाद में ये शिफ्ट होकर, क्योंकि प्राकृतिक ऐसी चीज़ें होती रहती हैं जिससे कि ये तट दूर हो गया। ठीक है, दूसरी बात एक और थी कि इसे चंद्रप्रभा जो नदी है उसके किनारे पर बसाया गया था। ठीक है, कौन सी? चंद्रप्रभा, जिसको हम चंद्रभागा भी बोलते हैं। ठीक है, दो चीजें, एक तो यह है कि बंगाल की खाड़ी और दूसरा चंद्रभागा नदी। तीसरी बात यह कि इसके जो पत्थर हैं उसका रंग थोड़ा सा काला है, जिसकी वजह से ब्लैक पैगोडा के नाम से भी इसको जाना जाता है। ठीक है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसके नाम से जाना जाता है? Black pagoda. अब एक क्वेश्चन उठेगा कि व्हाइट पैगोडा किसे कहते हैं? ठीक है, तो व्हाइट पैगोडा बोलते हैं आप जगन्नाथपुरी के मंदिर को। ठीक है, एक क्वेश्चन हो गया कि ब्लैक पैगोडा कोणार्क का सूर्य मंदिर और व्हाइट पैगोडा जगन्नाथपुरी का मंदिर। अगला पॉइंट है कि जो कोंडली ताम्रपत्र है, कोंडली ताम्रपत्र के अनुसार इसका निर्माण गंगवंश, और वो भी कहाँ के, पूर्वी गंगवंश के जो राजा थे नरसिंह देव फर्स्ट। इंपॉर्टेंट लाइन है कि राजा नरसिंह देव फर्स्ट जो कि गंगवंश से रिलेटेड थे, उन्होंने 1238 से लेके 1250, मतलब 12 सालों में इसका निर्माण कराया गया। ठीक है, 12 सालों में इसका निर्माण कार्य चला और उसको निर्माण कराया गया। इसके जो मेन अगर शिल्पकार माने जाएं तो वो कौन थे? इसके जो मेन शिल्पकार थे उनका नाम था आपका धर्मपदा, धर्मपदा। ठीक है, मेन शिल्पकार धर्मपदा। कुछ ऐसी कहानियां हैं कि उनके अनुसार अगर इस मंदिर का निर्माण देखा जाए तो भगवान कृष्ण के पुत्र सांबा के द्वारा कराया गया था। ये कुछ कहानियों के हिसाब से भी हम सुनते आए हैं, तो ये लाइन भी हम लिख लेते हैं। दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का एक पॉइंट है वो ये है कि 1984 में, 1984 में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया। कब? 1984 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में इसको शामिल किया गया। यह प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल एवं अवशेष जो अधिनियम है 1958 के तहत संरक्षित है, जिसको हम अमासर भी बोलते हैं, AMASR, प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल एवं अवशेष अधिनियम 1958। इसके निकटतम जो समुद्र तट है वो चंद्रभागा को वर्ष 2018 में पर्यावरण स्वच्छता के लिए ब्लू फ्लैग भी दिया गया है। ठीक है, क्या दिया गया है? Blue flag. अगर हम देखें कि हमारे जो भारत में कितने सन टेम्पल शो होते हैं, कितने सन टेम्पल हैं, तो इसको हम अगर जूम करें तो टोटल अप्रॉक्सीमेटली हमारे पूरे इंडिया में कितने हैं? 12 सन टेम्पल माने जाते हैं, जिनमें से प्रमुख जो हैं आपका जम्मू कश्मीर में कौन सा है? मार्तंड सन टेम्पल। ठीक है, पहला। दूसरा जब हम नीचे आएंगे तो उत्तराखंड में है आपका कतरामल सूर्य टेम्पल। ठीक है, फिर जस्ट हम उसके नीचे आएंगे तो बिहार में आपका एक टेम्पल पड़ेगा जिसको हम बोलेंगे क्या? दक्षिणारख सन टेम्पल। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो असम में आप आएंगे तो सूर्य प्रहार टेम्पल। ठीक है, बिहार से जस्ट नीचे झारखंड में रांची में आपका एक सूर्य मंदिर भी है, वहां पे भी, तो रांची लिख लेंगे यहाँ पर, रांची। ठीक है, रांची में भी है क्या? सूर्य टेम्पल। फिर इससे आगे बढ़ेंगे तो मध्य प्रदेश में दो पड़ते हैं, एक पड़ता है आपका ग्वालियर में, और एक पड़ता है आपका दतिया में, ठीक है। दो टेम्पल हैं सन टेम्पल, ग्वालियर और दतिया। फिर उसके आगे आप आएंगे गुजरात में, जो कि बहुत फेमस है मोढेरा सन टेम्पल, जो कि गुजरात में है, मोढेरा भी बोलते हैं, जो कि गुजरात में है। फिर उससे आगे आपका जो मेन टेम्पल है वो उड़ीसा में है, जिसको कोणार्क का सूर्य मंदिर माना जाएगा और हम उसे ब्लैक पैगोडा भी बोलते हैं, उसको मैं अलग एक तरीके से बना देता हूँ यहाँ पर। फिर उससे आगे आप देखेंगे जब, तो आंध्र प्रदेश में क्या नाम है उसका, आंध्र प्रदेश में आपका पड़ता है कौन सा, असरावली सूर्य नारायण टेम्पल, ठीक है, असरावली सूर्य नारायण टेम्पल। फिर तमिलनाडु में है सूर्य नारायण कोविल, ठीक है। फिर ये पड़ गया। एक बेंगलुरु में है जिसका नाम है आपका डोमलूर, ठीक है, डोमलूर आपका पड़ता है कहाँ, बेंगलुरु के। तो ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सन टेम्पल्स हैं आपके पूरे इंडिया के, इसे आपको एक बार देखना चाहिए। जम्मू एंड कश्मीर में, उत्तराखंड में, असम में, बिहार, रांची आपका मेन कोणार्क का सूर्य मंदिर, मध्य प्रदेश में ग्वालियर और दतिया, गुजरात में मोढेरा, आपका कर्नाटक में डोमलोर, फिर आपका तमिलनाडु में सूर्य नाहर और आपका आंध्र प्रदेश में कौन सा, असरावली सूर्य नारायण टेम्पल, ठीक है। ये हो गए आपके टोटल आपके जो सन टेम्पल थे वो भारत में उनकी स्थिति। फिर चलते हैं अपने टॉपिक पर। जो ये इसका मैप है इसको हम आगे की स्लाइड में समझेंगे, तो अभी इससे आगे अपने टॉपिक पर चलते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर आप एक चीज नोटिस करेंगे, हमने यहां तक पढ़ लिया था ब्लू फ्लैग तक, ठीक है। वर्ष 2016 में आईआईटी के एक अध्ययन में यह पता चला कि जो मंदिर के पास चंद्रभागा नदी थी उसके संकेत एकदम प्रूफ मिलते हैं कि हाँ यहाँ पे एक नदी हुआ करती थी, ठीक है। अब उसी जगह पर कोणार्क नृत्य महोत्सव भी किया जाता है और चंद्रभागा महोत्सव भी किया जाता है। तो दो महोत्सव कहाँ के फेमस हो गए आपके कोणार्क के, जो कि कोणार्क नृत्य महोत्सव है और चंद्रभागा महोत्सव, ठीक है। दूसरा, इस मंदिर की जो स्थापत्य शैली है वो कौन सी है, वो है आपकी कलिंग स्थापत्य शैली। कलिंग स्थापत्य शैली क्या है? कलिंग स्थापत्य शैली है आपकी जो नागर शैली है उसका एक सब पार्ट है, मतलब उपशैली के रूप में ये विकसित हुई। इसकी जो संरचनाएं होती हैं उसमें क्या क्या होता है अब यह हम देख लेते हैं। एक शिखर होता है और उसके साथ रेखा दौल या विमान गर्भ के ऊपर जो होता है उसको हम रेखा दौल बोलते हैं। फिर जगमोहन होता है जिसकी ये टॉपिक चर्चा में आया जिस वजह से वो, जिसको हम सभागृह भी बोलते हैं। फिर इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद जो पॉइंट्स हैं वो आएंगे आपके नट मंदिर, ठीक है, नट मंदिर, और जिसको हम नृत्यगृह भी बोलेंगे, और कुछ उपसंरचनाएं भी होती हैं जो कि मंदिर के आसपास होती थी, ठीक है। अपने संपूर्ण रूप में अगर हम देखें इस बात को कि जो सूर्य देव का जो रथ मंदिर होता था वो सूर्य के रथ का प्रतिनिधित्व करता था, और जो इसमें बारीक नक्काशी की हुई है उसमें आपको 24 पहिए होंगे, इसके ऊपर एक दाहिने ओर 12-12 पहिए, टोटल अगर हम देखें तो 24, बाईं और दाईं ओर देखें तो 12 इधर और 12 ही इधर, ठीक है। तो जो ये 3 मीटर का व्यास होता था उसका। इसमें 7 घोड़े इसको खींचते हुए दिखाई देंगे आपको, ठीक है। तो 12 जोड़ी जो एक वर्ष के जो 12 महीने होते हैं उनको दर्शाता है। 8 तिल्लियां जो हैं वो आपके 8 प्रहर जो होते हैं उसको दर्शाती है, साथ ही साथ ऋतुओं को दर्शाती है। 7 घोड़े जो हैं आपके वो सप्ताह के 7 दिनों को दर्शाते हैं। तो क्वेश्चन उठेगा कि जो आपके 12-12 पहिए हैं, जो आपके 7 घोड़े हैं, जो आपका दिन है, ऋतु है, उसमें किस किस चीज़ को क्या क्या दर्शाता है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गया। यहाँ पर जो दीवारें हैं और स्तंभ हैं उस पर कुछ चित्र उकेरे गए हैं जो कि किस चीज़ के हैं, शेर के हैं, संगीतकारों के हैं और नर्तकों के हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त आपने नोटिस किया होगा कि जो आपके 10 रुपये का नोट होता है उसके पिछली साइड में इस मंदिर का जो पहिया है उसको दर्शाया गया है, ठीक है। मंदिर के जो प्रयुक्त पत्थर हैं, जो उसमें पत्थर यूज़ किए गए हैं, वो यूज़ किए गए हैं आपके किसके, क्लोराइट, लेटेराइट और हरे रंग के खोडल लाइट, ठीक है। तो 3 तरीके के पत्थर इसमें यूज़ हुए हैं, क्लोराइट, लेटराइट और हरे रंग के खोडलाइट। अब एक बात आती है कि ये विनाश कैसे हो गया इस मंदिर का, तो वो देखें तो इस मंदिर का विनाश का ऐसा कोई निश्चित कारण नहीं है, लेकिन निम्नलिखित किसी भी एक तरीके से अगर हम बताएं तो 1837 में मंदिर का अधिकांश भाग अपने आप नष्ट हो गया था। हालांकि जो कि जगमोहन है, जिसको हम सभागृह भी बोलते हैं, वो आज भी सुरक्षित है। अब कुछ कारणों को अगर हम देखें, स्पेसिफाइड करें, तो कारण क्या है उसमें। पहला कारण है आपका इस्लामी आक्रमण, संरचनात्मक दोष, जो उसका संरचना की गई थी उसका दोष, और तीसरा पत्थरों की जो अनुपयुक्त या उसका अपक्षय हुआ है वो। एक लास्ट पॉइंट जिसको हम बहुत इंपॉर्टेंट मान सकते हैं कि वो मंदिरों के चुंबकों का निकाला जाना। आप ये नोटिस करेंगे कि जब इसका निर्माण किया गया बंगाल की खाड़ी के पास, तो वहाँ पे जो पुर्तगाली नाविक आते थे वो मैग्नेट की वजह से डाइवर्ट हो जाते थे, उनका जहाज उस तरीके से उस पोर्ट पे नहीं पहुंच पाता था, इसलिए उन्होंने इस मंदिर में से चुंबक को निकाल लिया और ये इसका ड्रॉबैक रहा, इसके गिरने का कारण बना, ठीक है। अब आते हैं कलिंग स्थापत्य कला शैली के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो कलिंग स्थापत्य कला जो शैली है, उस कला का जो विकास हुआ वो प्राचीन कलिंग क्षेत्र में हुआ था। यह एरिया जो पड़ता था वो आपका महानदी और गोदावरी नदी के बीच का एरिया कहलाता था, जो कि पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, उत्तरी आंध्र प्रदेश में आता है। ये नगर जो नागर मंदिर स्थापत्य कला है उसकी एक उपशैली होती है, ये मैंने स्टार्टिंग में बता दिया। ये 3 अलग अलग प्रकारों में मंदिरों को वर्गीकृत करती है। पहला आपका रेखा दौल होता है, दूसरा पीड़ा दौल होता है और तीसरा खाखरा दौल होता है। अगर रेखा दौल में देखें हम तो इसका एग्जाम्पल होता है आपका लिंगराज टेम्पल। पीड़ा दौल में देखें तो कोणार्क मंदिर इसका एग्जाम्पल होगा और खाखरा दौल में देखें तो बेताल मंदिर इसका एग्जाम्पल होगा। अब जान लेते हैं रेखा दौल अगर देखें तो इसकी योजना वर्गाकार होती है, इसके ऊपर एक वक्रीय शिखर होता है। मंदिर का एक ही भाग रेखा में या ही एक अक्ष पर पंक्तिबद्ध होते हैं। ये मंदिर मेनली विष्णु भगवान, शिव और सूर्यदेव को समर्पित हुआ करते थे।
अगला जो है पीड़ा दौल, वो भगवान शिव, विष्णु और सूर्य भगवान को ही समर्पित होते थे। इसकी योजना भी वर्गाकार होती थी, लेकिन जो इसका शीर्ष होता था वो क्षैतिज स्तरों या चौतरों पर पिरामिड आकार का एक शिखर निर्मित किया जाता था। ये चौतरे सामान्य तौर पर 3 स्तरों में व्यवस्थित होते थे। ये मैंने बता ही दिया, भगवान विष्णु, शिव और सूर्यदेव को समर्पित होते थे। इसके आगे एक सभागृह होता था जिसको हम जगमोहन भी बोलते थे। अगला है खासा दौल। ये डोलीनुमा आकृति होती थी, ढोलनुमा आप मान सकते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है वो बेताल मंदिर है। इसकी योजना आयताकार होती थी, एक लंबी छत होती थी इसमें, और ये द्रविड़ जो गोपुरम होता है उसकी संरचना के समान हुआ करता था। अब यहाँ पे जो जानने वाली बात है कि ये माता चामुंडा और दुर्गा माता को समर्पित होते थे। ये जो दो मंदिर हैं, जो दो तरीके के, ये भगवान विष्णु, शिव और सूर्य को समर्पित हैं, लेकिन जो ये टाइप है ये माता दुर्गा और चामुंडा को समर्पित है। इसमें गर्भगृह की जो अवधारणा है वो सामने आएगी, ठीक है। अब इसके जो विकास हुए हैं इसके चरण के, उस पर चलते हैं। जो मंदिर का विकास हुआ है तो इसमें 4 चरण माने जाएंगे। आपके प्रारंभिक चरण से देखें तो वहां से चल के आप देखिए सेकंड पे आएंगे, फिर यहाँ से यहाँ आएंगे और यहाँ से फिर यहाँ आएंगे, ठीक है। तो प्रारंभिक चरण जो माना जाएगा वो 9वीं शताब्दी तक माना जाएगा, 6वीं से 9वीं तक। इसमें प्रमुख जो राजवंश है वो है आपका भौमकर, और जो मंदिर है वो है परशुराम मंदिर और आपका बेताल मंदिर। मैंने अभी बताया बेताल मंदिर खाखरा दौल का एग्जाम्पल है। और ये कहाँ पड़ते हैं? ये पड़ते हैं आपके उड़ीसा में, आपके भुवनेश्वर में। ये दोनों ही मंदिर उसी एरिया में पड़ते हैं। फिर दूसरे पॉइंट पे आते हैं समकालीन जो आपका संक्रमणकालीन जो चरण है, 9वीं से 11वीं शताब्दी। इसका प्रमुख राजवंश है सोमवंशी। इसके प्रमुख मंदिर जो हैं मुक्तेश्वर, ये भी भुवनेश्वर में है। राजरानी मंदिर और लिंगराज मंदिर इसके बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। मैंने अभी बताया लिंगराज मंदिर रेखा दौल का एग्जाम्पल होता है। ये कहाँ पे पड़ते हैं? जो राजरानी मंदिर है वो भी भुवनेश्वर में है और लिंगराज मंदिर भी आपका भुवनेश्वर में आता है। थर्ड पॉइंट पे है परिपक्व चरण, जिसको 11वीं सदी से 13वीं शताब्दी में माना जाएगा। इसका जो प्रमुख राजवंश है वो है पूर्वी गंगवंश, जिसने कोणार्क मंदिर बनवाया, ठीक है। अब आप देखिए कि इसमें जगन्नाथ मंदिर मैंने स्टार्टिंग में बताया था, जिसको व्हाइट पैगोडा के रूप में जानते हैं, और कोणार्क का सूर्य मंदिर जो कि किसका एग्जाम्पल है, पीड़ा दौल का, ठीक है। तो ये थर्ड पॉइंट पे आ जाएगा। फिर आप आएंगे फोर्थ पॉइंट पे, जिसको हम बोलते हैं पतन का काल, जो कि 14वीं शताब्दी से 16वीं शताब्दी के रूप में है, और प्रमुख जो राजवंश है वो है गजपति। इसमें आप देखेंगे कि मंदिरों को वैल्यू उस टाइम कम दी जाने लगी और संस्कृति, साहित्य, इन सब पर ध्यान ज़्यादा दिया जाने लगा। इस वजह से इसका पतन होना शुरू हो गया, ठीक है। तो ये हो गए हमारे 4 फेज, पहला, दूसरा, तीसरा और ये फेज चौथा, ठीक है। तो हम इस तरीके से इसको जान गए। अब एक उसकी फिगर देख लेते हैं जिसमें ये हम पढ़ सकते हैं कि इसको क्या कहते हैं। देखिए ये है आपका मंदिर, जिसको हम भोग मंदिर बोलते हैं। तो भोग मंदिर जो होता था वहाँ पे जो आपका प्रसाद वगैरह बनता था उसके लिए यूज़ होता था, मतलब प्रसाद, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं आपके नट मंदिर। नट मंदिर में भगवान सूर्य के लिए जो डांस किया जाता था उनको अर्पित करके डांसर जहाँ डांस करते थे उसको हम बोलते हैं नट मंदिर। फिर जगमोहन, जिसको हम सभागृह भी बोलते हैं, यहाँ पे सभा की जाती थी, सारी बातें बताई जाती थी, तो इसके लिए सभागृह। सबसे एंड में आता है आपका डौल। तो यहाँ पे ये क्या होता था, ये आपके तीन तरीके के होते थे, मैंने आपको बता दिया था। आपका पहला रेखा, दूसरा आपका पीड़ा और तीसरा आपका खासरा। तो ये तीन तरीके के होते थे और ये गर्भगृह के ऊपर हुआ करते थे, ठीक है। तो ये कुल मिला के इसका स्ट्रक्चर हुआ। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, और अगर पहली बार में उतना समझ में नहीं आया है तो एक दो बार आप इसको देखें, क्लास को समझें, स्टार्टिंग से लेके चलें, पहली क्लास से लेके चलें, तो आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा। सारी क्लासें आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें, उसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आएगा। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thank you so much.